हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel Vinit Education पे। मध्यकालीन भारत का सत्ताईसवां अध्याय मुगल प्रशासन। तो चलिए शुरू करते हैं। यदि आप हमारे YouTube channel पे पहली बार आए हैं तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह का बेनिफिशियल वीडियो हमेशा आते रहेगा, जिससे आप लोग को काफ़ी बेनिफिट पहुंचेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन के दौरान जिले को किस नाम से जाना जाता था? सूबा, इक्ता, सरकार या सरखत? तो मुगल प्रशासन को कई प्रशासनिक इकाइयों में विभाजित किया गया था। यह इसीलिए विभाजित किया जाता है ताकि साम्राज्य को सुदृढ़ रूप दिया जा सके। इसके अलावा शासन व्यवस्था जो है वो व्यवस्थित रूप से चल सके, इसलिए हमेशा प्रशासन को कई प्रांतों में बांट लिया जाता है। तो सबसे बड़ा साम्राज्य होता है और इससे थोड़ा छोटा होता है वो सूबा, जिसे वर्तमान में राज्य या प्रदेश कह सकते हैं। इससे छोटा होता है सरकार, जिसे जिला कहते हैं, और जिला से जो छोटा होता है उसको परगना बोलते हैं, जिसकी तुलना प्रखंड से किया जा सकता है। और जबकि प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती है वो गांव होती है। तो मैंने बताया कि जिले को किस नाम से जाना जाता है, सरकार। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सरकार। निम्नलिखित में से किसे मुगल दरबार या सेना में, मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त किया गया था? बर्नियर को, मनुची को, टेबनियर या निकितन को? तो निकोलाओ मनुची है, इसे मनुची भी बोल सकते हैं, पूरा नाम है निकोलाओ मनुची, को मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त किया गया था। वह एक इटाली यात्री था, यह जो था वो इटाली था, इटालियन था। इसने भारत आकर दारा शिकोह की सेना में तोपची के रूप में पहले नौकरी किया, फिर जब सोलह सौ उनसठ ईस्वी में दारा शिकोह की मृत्यु हो जाती है तो चिकित्सक का पेशा कर लेता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मनुची, बी। नेक्स्ट है, मुगल प्रशासन का मुहतसिब कौन था? तो मुगल प्रशासन का जो मुहतसिब था वो कौन था? तो मुगल प्रशासन में मुहतसिब जन आचरण के निरीक्षण विभाग का प्रधान था। उसका कार्य सार्वजनिक आचरण को उच्च बनाने या बनाए रखने के लिए था। आचरण व्यवस्था को शुद्ध बनाए रखने के लिए अकबर ने क्या किया कि नगरों में मदिरा की बिक्री है उस पे तथा वेश्याओं के निवास पे दोनों पर रोक लगा दिया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोक आचरण अधिकारी।
मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता था, क्या इंगित करता था? विद्वानों को दिए जाने वाले राजस्व मुक्त अनुदान भूमि या लगान व्यवस्था के प्रबंध से संबंधित, धार्मिक सामंजस्य सुनिश्चित करने से संबंधित या भूमि निरीक्षण अधिकारी। तो मुगल प्रशासन के विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदान भूमि को मदद ए मास कहा जाता था। इसे सरयुगल भी कहा जाता था, सयुगल, याद रखिएगा सयुर्गल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, मैंने बताया ए, विद्वानों को दी जाने वाली, विद्वानों को और प्लस में धार्मिक लोगों को दिए जाने वाले राजस्व मुक्त अनुदान भूमि था। मध्यकालीन प्रशासन में बटाई का क्या अर्थ होता था? तो बटाई का अर्थ होता था यह कौन सी फसल है या कौन सी फसल के लिए कितना लगान लेना है या उस फसल पर निर्धारित होता था, डिपेंड करता था। यानी लगान निर्धारण करने का एक तरीका था यह। इसका राइट आंसर हो जाएगा लगान निर्धारण करने का एक तरीका था। मुगल मनसबदारी व्यवस्था के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए एवं सही जो उत्तर है उसका चयन कीजिए। कथन एक है कि जात एवं सवार पद प्रदान किए जाते थे मुगल मुगल मनसबदारी में, ये बिल्कुल सही है। मनसबदारी प्रथा की उत्पत्ति है वो मध्य एशिया में हुआ था, ये भी बिल्कुल सही है। कथन तीन है कि मनसबदारों को तीन श्रेणियों में बांटा गया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन, तीनों कथन सही है। मुगल काल में सेना का प्रधान निम्न में से कौन था? मीर बख्शी, अहदी, वजीर या मुहतसिब? तो मीर बख्शी यह सेना का प्रधान होता था, साथ साथ भू राजस्व अधिकारियों का जो पर्यवेक्षण करने का कार्य था इसी को सौंपा गया था तथा सैन्य विभाग के वेतन भत्ता जो था वो यही निर्धारण करता था या, या यही उत्तरदायी था उसके लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मीर बख्शी। मुगल प्रशासन में कौन से सैनिक शामिल नहीं थे? मनसबदारों के सैनिक, अहदी सैनिक, दाखिली सैनिक या मुशरिफ सैनिक? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुशरिफ सैनिक, जो मुगल प्रशासन में शामिल नहीं थे। परगने का प्रधान अधिकारी कौन होता था? तो परगने का जो प्रधान अधिकारी होता था वो कौन होता था? आमिल या सिकदार, सूबेदार या फौजदार? तो परगने का प्रमुख सैन्य अधिकारी या परगने का जो हेड होता था वो सिकदार होता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सिकदार।
शेरशाह सूरी ने लगान निर्धारण के लिए कितने तरह के पत्ती या कितने तरह के प्रणाली अपनाई थी? दो तरह के, तीन तरह के, चार तरह का या पांच तरह का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन तरह का। इसे आप जानना चाहते हैं पूरी अच्छे से तो इसका वीडियो के नीचे लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उस लिंक पर जाइएगा, आपको शेरशाह सूरी के प्रशासन से संबंधित वीडियो मिल जाएगा। मुगल प्रशासन में सूबे का गुप्तचर विभाग का प्रधान क्या कहलाता था? कोतवाल, मीर बहर, वाक्या नवीस या सूबेदार? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, वाक्या नवीस, जो गुप्तचर विभाग का प्रधान होता था। निम्न से कौन सा है वो सही है? तो इसमें दिया गया है भूमि है। तो मुगल प्रशासन में भूमि जो है वो बहुत प्रकार के होता था, तो उसी में दिया गया है। मूल रूप से भूमि जो होता था वो चार प्रकार के होता था, पोजल भूमि, परती भूमि, चाचर भूमि और बंजर भूमि। तो पोजल जो भूमि था, पोलज जो भूमि, वो नियमित रूप से इस पर खेती किया जाता था। परती भूमि यह एक या दो वर्षों के अंतराल पर खेती किया जाता था और चाचर भूमि तीन या चार वर्ष के अंतराल पर इसमें कृषि कर, करता था। और बंजर भूमि होता था जिस पर समझिए कि नहीं के बराबर कृषि होता था, यानी पाँच वर्ष तक कृषि कार्य नहीं था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका सही कथन सही है सभी। मुगल काल के दौरान न्याय विभाग का प्रधान को क्या कहा जाता था? काजी उल कलात, सॉरी काजी उल कजात, वाकिया ए नवीस, मीर बहर या मीरे सामान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा काजी उल कजात। यह होता था काजी उल कजात जो न्याय विभाग का प्रधान होता था। ऐसे मुगल प्रशासन में जो न्याय का सर्वोच्च स्थान था वो बादशाह का ही होता था। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। मुगलकालीन शासन व्यवस्था में मंत्री परिषद के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता था, यह कौन सा शब्द था? वजीर, वकील, विजारत या सद उद सुदूर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विजारत। विजारत, इसके विजारत इसके चार पद थे, इसमें चार पद को शामिल किया गया था, वकील का, दीवान या वजीर का और मीर बख्शी तथा सदुर सुदूर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विजारत।
मीर बख्शी द्वारा किस नाम से प्रमाण पत्र जारी करने के बाद सैनिकों का वेतन मिलता था? तो सरखत, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी सरखत, जो पत्र या सेना के वेतन से संबंधित था। मीर बख्शी इसी सरखत के हस्ताक्षर करने के बाद सैनिकों का वेतन प्राप्त होता था। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। मुगल काल के समय प्रशासनिक विभाजन का क्रम सही रूप से वर्णित है, कौन कौन सा है? तो प्रश्न संख्या मैं एक ही में बता दिया था कि मुगल प्रशासन का जो सबसे उच्च होता है वो साम्राज्य, साम्राज्य को विभाजित किया गया था सूबा में, और सूबा को वर्तमान में राज्य या प्रदेश से तुलना कर सकते हैं। और सूबा को विभाजित किया गया था सरकार में, जिसे वर्तमान में जिला बोल सकते हैं, और आ, सरकार को परगने में, जिसे प्रखंड बोल सकते हैं, और परगने को ग्राम में या गांव में विभाजित किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो सी। सबसे पहले सूबा, सरकार, सॉरी इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, सूबा, इसके बाद सरकार, परगना और इसके पश्चात ग्राम। मुगल काल के दौरान सबसे अधिक किस मुगल शासक द्वारा कर या लगान वसूला जाता था? अकबर, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब के द्वारा है वो मुगल काल में सबसे अधिक टैक्स वसूला जाता था पूरे मुगल काल में। मुगल काल में गांव को क्या कहा जाता था? मावदा, डीह, नागला या मुकद्दम? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मावदा भी बोला जाता था तथा डीह दोनों कहा जाता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक। निम्न से किस मुगल शासक के समय सूबे यानी प्रांतों की संख्या सर्वाधिक थी? शाहजहां के समय, औरंगजेब के समय, अकबर के समय या जहांगीर के समय? तो अकबर के समय जो सूबे की जो संख्या थी वो पंद्रह सूबा था उसमें, और शाहजहां के समय सोलह सूबे थे, और औरंगजेब के समय सूबों की संख्या बढ़कर बीस हो गया था। तो सबसे अधिक जो था वो औरंगजेब के समय ही था। और ध्यान रखिएगा, सूबेदार जो होता था वो सूबे का प्रमुख अधिकारी होता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, औरंगजेब के समय है वो सूबों की संख्या सर्वाधिक थी। मुगल प्रशासन में दीवान का संबंध निम्न से किससे था? सूबे का वित्त अधिकारी, जासूस एवं संदेशवाहक, जल सेना का प्रधान या तोपखाने का प्रधान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सूबे का वित्त अधिकारी। तो आज का बीस क्वेश्चन पूरा हो गया। I hope आप लोग के सीरीज काफ़ी पसंद आया हो।